बात करेंगे जो कि है टाइम विद price, ठीक है। टाइम विद price में जब हम किसी भी स्पॉट price इंडेक्स को देखें या स्विंग ट्रेडिंग के लिए स्टॉक्स को देखें तो हमारा अप्रोच क्या होना चाहिए। देखिए, ये एक प्रॉपर सेटअप की तरह काम करता है अगर आपका माइंडसेट क्लियर है, ठीक है। टाइम विद price क्या होता है? भाव, price और टाइम, समय का एक कॉम्बिनेशन, ठीक है। अगर आप तुलनात्मक रूप से बायर और सेलर का अध्ययन करें, डिफरेंस पता कर लें कि बायर ने कितने समय में कितनी खरीदारी की, सेलर्स ने कितने समय में कितनी बिकवाली की, अगर आप उन दोनों को एक रियल अप्रोच से देख रहे हैं, प्रैक्टिकल अप्रोच से देख रहे हैं, तो आपको पता लगेगा कि यहाँ पर नेक्स्ट फर्दर मोमेंटम अजम्पशन आपका क्लियर होगा कि क्या हो सकता है, है ना। इसमें देखिए, जब हम टाइम विद price की बात करते हैं तो एक बात समझिए कि हमारे माइंड से price एक्शन की जो इंडिविजुअल कैंडल्स होती हैं, ठीक है, वो बहुत कम देखने को मिलेंगी। हमको क्या देखना होगा? बल्क नंबर ऑफ कैंडल्स, है ना। कैंडल्स का एक झुंड देखना होगा, हमको समय को समय से कंपेयर करना है, है ना। इसको कैसे करते हैं जरा इस अप्रोच को समझिए। पहली बात समझिए, देखिए पहले मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूं कि कैसे हम देखने की शुरुआत करेंगे। पहला मैंने आपको बताया ना, आपको हमेशा ध्यान रखना है कि जब भी बाजार में बैठते हैं तो आपका पहला काम है आइडेंटिफिकेशन, पहचान। तीसरा काम है एग्जीक्यूशन। पहला पहचान, आइडेंटिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन के बाद दूसरा काम क्या है? ट्रेड प्लान, और तीसरा काम क्या है? एग्जीक्यूशन। तो अगर आप आइडेंटिफिकेशन अच्छे से कर लेंगे तो आपका ट्रेड प्लान बेहतर होगा, समय अच्छा मिलेगा और एग्जीक्यूशन उससे बेहतर होगा, ठीक है। सही price पर आपकी बाइंग या सेलिंग की ट्रेड्स एग्जीक्यूट होगी। तो देखिए, आइडेंटिफिकेशन के लिए आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए? आपकी अप्रोच पहली तो ये होनी चाहिए कि कोई price पहुंच कहां रहा है, किस टेरिटरी को ट्रेड कर रहा है, उसके अकॉर्डिंग आप चीजों को वहां पर कनेक्टिविटी में लाएंगे। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं कि एक रेजिस्टेंस का डेफिनेशन क्या है, एक रेजिस्टेंस का डेफिनेशन क्या है, तो आपको क्लियर बोलना चाहिए कि जो price पिछली बार जहां से गिरकर नीचे आया है, देखिए फ्रेश सप्लाई की बात हो रही है, मैं ये नहीं कह रहा हूं इसके पहले यहां से दो तीन बार गिर चुका है ना, बिल्कुल सही से समझिए। मैंने कहा जो price प्रीवियस टाइम अभी अभी रिसेंटली कहीं से गिरकर नीचे की तरफ आया और दोबारा वहीं पहुंचने की कोशिश करे तो मैक्सिमम चांसेस हैं, अधिक से अधिक संभावना है कि price में दोबारा से यहां डिक्लाइन देखने को मिलेगा, गिरावट देखने को मिलेगी। पहला काम होगा रिट्रेसमेंट, पुल बैक, ठीक है। अब रेजिस्टेंस का डेफिनेशन क्लियर है। इसी तरीके से सपोर्ट, अनटेस्टेड सपोर्ट किसको कहते हैं? जहां से रिसेंट price प्रीवियस पास्ट अभी अभी रिसेंट चल कर गया और दोबारा उसी price के पास लौट रहा है, तो उसको हम कहेंगे सपोर्ट और अनटेस्टेड जोन। क्यों? वहां पर कुछ पेंडिंग ऑर्डर्स पड़े हुए हैं खरीदारों के।
ठीक है, तो मैंने क्या कहा, आपको अपनी टेरिटरी का पता होना चाहिए। आ, कोई प्राइस एक नियर बाई रेजिस्टेंस ट्रेड कर रहा है या नियर बाई सपोर्ट ट्रेड कर रहा है। बात क्लियर हुआ? जितना मैंने बताया वो लॉजिक आपको क्लियर है। अब सपोर्ट और रेजिस्टेंस आपको पता लग गया कि जैसे अगर मैं कहूं कि कोई प्राइस रेजिस्टेंस के पास ट्रेड कर रहा है तो हमको क्या देखना है, वो कॉन्सेप्ट अलग होगा। कोई प्राइस सपोर्ट के पास ट्रेड कर रहा है तो हमको क्या देखना है, वो कॉन्सेप्ट अलग होगा टाइम विद प्राइस का। ठीक है, अब टाइम विद प्राइस को सपोर्ट और रेजिस्टेंस के बिहाफ पे समझते हैं। ठीक है, अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं कि रेजिस्टेंस के पास अगर प्राइस है तो प्राइस का बिहेवियर, व्यवहार कैसा दिखना चाहिए। ठीक है, अगर सपोर्ट के पास प्राइस है तो प्राइस का बिहेवियर कैसा दिखना चाहिए, अगर हमें शॉर्ट करना है तो रेजिस्टेंस के पास और लॉन्ग करना है तो सपोर्ट के पास। ठीक है, तो देखिए यहीं पर टाइम विद प्राइस का कॉन्सेप्ट काम आता है। ठीक है, टाइम विद प्राइस का कॉन्सेप्ट अब बेसिकली है क्या, इसको समझ लें। देखिए अगर मैं आपको बोलूं, ध्यान से सुनिएगा एक एक लाइन को, बहुत जरूरी है एक एक पॉइंट आपके लिए। ठीक है, अगर मैं आपको बोलता हूं कि मैं टाटा मोटर के शेयर में 50 करोड़ की खरीदारी करने जा रहा हूं अगले 15 दिन में, अगले 15 सेशंस में मैं टाटा मोटर को एक्यूमुलेट करूंगा 50 करोड़ के शेयर्स की मैं बाइंग को प्लान कर रहा हूं। ठीक है, ये मैं तो नहीं कर रहा हूं, ये कौन करता है, ये किसके लिए मैं बात कर रहा हूं, <coughs> सॉरी, ये मैं किसके लिए बात कर रहा हूं, ये मैं बात कर रहा हूं इंस्टीट्यूशंस की। ठीक है, इंस्टीट्यूशन का साइन क्या है, वो bulk of orders, sorry, institution का साइन क्या है, वो बल्क ऑफ ऑर्डर्स प्लेस करते हैं लेकिन एक टाइम ड्यूरेशन के अंदर। वो पहले से ट्रेड प्लान बनाते हैं कि उनको एसबीआईएन में अपनी पोजीशंस को प्लान करना है, एक दो हफ्ते की खरीदारी पहले से प्लान होगी कि कितना कैपिटल डिप्लॉय होना है। ठीक है, तो वही मैंने आपको बताया कि अगर मैंने पहले से सोच लिया, आप मुझको इंस्टीट्यूशन समझ लीजिए, और मैंने कहा कि मैं 50 करोड़ की एग्जाम्पल के तौर पर, उदाहरण के तौर पर टाटा मोटर में पोजीशन बनाऊंगा अगले 15 दिन में, तो मैंने टाइम ड्यूरेशन क्या रखा, <coughs> मैंने टाइम ड्यूरेशन रखा है 15 ट्रेडिंग सेशंस। ठीक है, और कितना कैपिटल डिप्लॉय करने जा रहा हूं, 50 करोड़ का। ठीक है, अब मैं जितना जानता हूं अपनी बाइंग के बारे में जानता हूं। ठीक है, सामने से सेलर्स क्या करने वाले हैं वो हमको नहीं पता। अब सेलर्स ऐसे समय पर अगर 100 करोड़ की डिस्ट्रीब्यूशन प्लान कर लें कि 100 सीआर के उनको जो पोजिशनल शेयर्स उनके पास रखे हैं उनको उन्हें डिस्ट्रीब्यूट करना है, और उनका टाइम ड्यूरेशन है 6 से 7 दिन। ध्यान से सुनिएगा, 6 से 7 दिन।
ठीक है, तो क्या होगा प्राइस एक्शन, जरा माइंडसेट साइकोलॉजी को बिल्डअप कीजिए। देखिए बहुत ध्यान से, एक बार ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, मैं आपको बता दूं इतना लॉजिकल प्राइस एक्शन हमारे ट्रेडर्स जो सीखते हैं, पॉसिबल है नहीं जल्दी इन चीज़ों को सीखना। ठीक है, ये थ्योरेटिकल अप्रोच है, प्रैक्टिकल अप्रोच है लाइव मार्केट में। जो अभी सीख रहा हूँ ना, जो भी आपको सिखा रहा हूँ, ये लाइव मार्केट में मंडे को हमारे ट्रेडर्स ट्रेड करेंगे, मैं साथ में बैठकर ट्रेड कराता हूँ। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ते हैं। प्रैक्टिकल अप्रोच यही है कि जो सीखा उसको लाइव मार्केट में प्रैक्टिस कीजिए, बैक टेस्ट से कुछ नहीं होता। बैक टेस्ट करेंगे क्या ही निर्णय आना है, कुछ आपके परिणाम नहीं बदलने। जब लाइव मार्केट में आपका पेशेंस टेस्ट होगा, आप मेरे साथ बैठे होंगे, फिर आपकी ट्रेड्स एग्जीक्यूट हो रही होंगी, तो उसका डिफरेंस आपको बिल्कुल आपके डीमेट में बिल्कुल अलग से दिखेगा कि आपने क्या अंतर पाया है, अपनी ट्रेडिंग एबिलिटी कितनी इन्हेंस कर ली है समय के साथ। ठीक है, इसीलिए हम लोग टाइम ड्यूरेशन लंबा रखते हैं कि आपका जो प्रोग्रेस हो वो साफ दिखे। तो चार से पाँच महीने का समय लगभग बैच खत्म होते होते हो जाता है। बताया तीन महीने का आपको जाता है कि तीन महीने में रेगुलर आपके सेशंस खत्म होंगे, लगभग खत्म होते होते चार महीने, चार महीने से पाँच महीने का समय लगता है आपको पूरी तरीके से परफेक्शन तक पहुंचने तक, पीक लेवल तक पहुंचने में। ठीक है, तो इस कॉन्सेप्ट को उसी का ये पार्ट, हम क्लासेस में जिस तरीके से चीज़ों को सीखते हैं उसका उन्हीं कॉन्सेप्ट का एक ये कॉन्सेप्ट पार्ट है। देखिए अब एक बात बताइए, पहले बायर ने बाइंग प्लान किया ना, पहले बायर ने बाइंग प्लान किया कितने, पचास करोड़ से पंद्रह ट्रेडिंग सेशन में डालना है। ठीक है, तो एवरेज पर ट्रेडिंग सेशन कितना पैसा आ गया, पंद्रह तिया पैंतालीस होता है सर, लगभग मान लें सवा तीन करोड़। ठीक है, सवा तीन करोड़ से खरीदारी हो रही है। अब देखिए जब भी बायर 3.25 सीआर की बाइंग करेगा तो प्राइस अप्रोप्रिएट ऊपर की तरफ मूवमेंट करना चाहिए। डिमांड दिखेगी प्राइस में इंट्राडे में कि प्राइस चल कर गया कि टाटा मोटर अगर 700 का है तो 705 706 तक जाएगा और जाने में समय लेगा क्योंकि साढ़े तीन करोड़ की खरीदारी है, सवा तीन करोड़ की, तो प्राइस 700 से 705 या 6 जाने में दो से तीन घंटे का समय लिया। ठीक है, ये क्या हुआ, प्राइस चल कर गया क्योंकि उसमें एक वॉल्यूम आया, खरीदारी एक्यूमुलेशन हुआ। ठीक है, और एक सर्टेन टाइम में हुआ और सर्टेन कैपिटल से हुआ कि सवा तीन करोड़ से आज के सेशन की खरीदारी बायर्स के द्वारा की गई, तो प्राइस लगभग दो से तीन घंटे में चल कर गया कितना, पांच रुपए, छह रुपए, सात रुपए, ऐसा मोमेंटम प्राइस ने किया। ठीक है, अब देखिए बाय सेलर्स का प्लान क्या है, सौ करोड़ का डिस्ट्रीब्यूशन और छह से सात ट्रेडिंग सेशन में। इसका मतलब है सेलर्स पर सेशन बारह से तेरह करोड़ चौदह करोड़ की बिकवाली करेंगे और बायर्स कितनी पर सेशन खरीदारी कर रहे हैं, सवा तीन करोड़। इसका मतलब है जब बायर्स का ये मोमेंटम खत्म होगा तो सेलर्स जब सेलिंग करने आएंगे तो उनकी बारह तेरह करोड़ का पैनिक कितना होगा, इससे चार गुना, मान रहे हैं ना, फोर एक्स। इसका मतलब है अगर तीन से चार घंटे में प्राइस छह से सात रुपए चला है तो अगले तीन से चार घंटे में प्राइस छह चौकू चौबीस, लगभग चौबीस से पच्चीस रुपए गिरेगा।
ठीक है, तो पहले बायर को देखिए, ये वॉल्यूम हमको देखने को नहीं मिलेंगे, ये कोई हमको डाटा बताने नहीं आएगा, तो हमको इस प्राइस को देखकर अजम्पशन करना होगा कि कौन स्ट्रॉन्गर फेज में है, डिमांड ज्यादा है या सप्लाई ज्यादा है। तो जब तीन घंटे में कोई प्राइस छह रुपए या सात रुपए चला था तो आपको क्लियर हुआ ना कि उसकी खरीदारी का जो वॉल्यूम था वो कम था कंपैरेटिवली जो सप्लायर ने सप्लाई दी बारह तेरह करोड़ की, उसके कंपेयर करने पर आपको पता लगा कि सेलर्स की सप्लाई यहां पर ज्यादा है और बायर्स की डिमांड यहां पर कम है, जब तुलनात्मक रूप से आपने दोनों को कंपेयर किया। ठीक है, अब प्राइस चलने में दो से तीन घंटे में छह से सात रुपए चल, चल पाया और दो से तीन घंटे में गिर कितना जाएगा, बीस से चौबीस रुपए। अब मैं आपसे पूछूं कि ये बताइए कि अब आप नेक्स्ट ट्रेड प्लान करने का सोचेंगे तो क्या आप कहेंगे शॉर्ट साइड। क्यों? सेलर स्ट्रांग दिखता है टाइम विद प्राइस के कॉन्सेप्ट में कि कोई भाव तीन घंटे में चार रुपए चलकर गया और वही भाव अगले तीन घंटे में बीस से पच्चीस रुपए गिर गया। तो अब मैं शॉर्ट साइड हूं क्योंकि एवरेज सप्लाई सेलर की ज्यादा है, वो कल भी यही काम कर सकता है, अगले सेशन में भी यही काम कर सकता है। तो अब मैं शॉर्ट साइड बैठूंगा जब तक कि टाइम विद प्राइस का ये एस्पेक्ट पूरी तरीके से चेंज नहीं हो जाता, जब तक बायर सर्टन टाइम में ज्यादा खरीदारी ना कर ले किसी सेलर से, तब तक मैं से, सेल साइड ही से सोचूंगा। ठीक है, अब देखिए आपको क्लियर हुआ टाइम विद प्राइस का कॉन्सेप्ट। देखिए कोई प्राइस एक निर्धारित समय में 10-15 पॉइंट का मोमेंटम करे और उसी निर्धारित समय में डाउन साइड 20 से 25 पॉइंट का मोमेंटम करे, तो आप कंपैरेटिवली समझ लेंगे ना सेलर स्ट्रांग है। इसी तरीके से कोई प्राइस 10 पॉइंट गिरता है एक घंटे में और 20 पॉइंट चलता है, 15 पॉइंट चलता है उसी अगले एक घंटे में, तो बायर यहां पर स्ट्रांग हुआ कि नहीं हुआ? तो अब वॉल्यूम को देखने की जरूरत रहेगी क्या? तो टाइम विद प्राइस, प्राइस कितने समय में कितना चला और कितने समय में कितना गिरा, अगर तुलना कर ली जाए तो लगभग लगभग क्लियर हो जाता है डिमांड ज्यादा है या सप्लाई। और जो पोजीशन जिस समय ज्यादा बिल्डअप हो रही होंगी, एक ट्रेडर का काम है उसी ट्रेंड के साथ बने रहना। मैंने आपको एक पिक्चर पूरी तरीके से क्लियर कर दी। ठीक है, अब मैं क्या बोलता हूं, अगर किसी रेजिस्टेंस के पास, मैंने पहले बोला कि किसी टेरिटरी में, किस टेरिटरी में प्राइस ट्रेड कर रहा है, रेजिस्टेंस के पास, तो प्राइस चल कर जा रहा है पांच छह सात रुपया और गिर रहा है उस रेजिस्टेंस से आठ नौ दस रुपया, तो इसका मतलब है यहां पर शॉर्ट सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढी जाए, आपको एक और गिरावट का मौका मिल सकता है। बात क्लियर हुआ। अब किसी सपोर्ट के पास ट्रेड कर रहा है जो कि अनटेस्टेड जोन है और वहां प्राइस गिर रहा है, धीरे धीरे नीचे आ रहा है, आठ नौ रुपए गिरा, चार पांच घंटा ले लिया। जैसे बैंक निफ्टी है 300 पॉइंट का करेक्शन किया लेकिन तीन से चार घंटे लिए, और वही 300 पॉइंट दोबारा से सपोर्ट से पुल बैक आने में मात्र 20 से 25 मिनट लगा या एक घंटा लगा, तो बायर यहां पर स्ट्रांग है कि नहीं, लिक्विडिटी ज्यादा है, डिमांड ज्यादा है, तो यहां पर बाइंग प्लान करना चाहिए।
बात क्लियर हुआ? टाइम विद price का एस्पेक्ट, कोई इंडिकेटर का जरूरत नहीं, price खुद में एक टूल है अगर उसको टाइम के साथ आप देख रहे हैं। अच्छा, टाइम दिखता कहां पर है? देखिए नीचे ये डेट्स लिखी, टाइम लिखा है, डेट लिखेंगी, जैसा आप टाइम ड्यूरेशन रखेंगे, जैसे 10 मिनट का टाइम फ्रेम है तो देखिए सब कुछ लिखा हुआ है, एक बारह पैंतीस, अगले दिन का बारह पैंतीस, अगले दिन का बारह पैंतीस, तो सारे टाइम ड्यूरेशन आपके पास है। हर एक सेशन का पूरे पूरे छः छः साढ़े छः छः घंटे का डेटा आप कंपेयर कर सकते हैं आराम से। और बड़ा टाइम chart कर लेंगे तो हर सेशन का आप इस तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। दो मिनट का टाइम फ्रेम ले आएंगे तो और यहाँ पर price आपको दिखने लगेगा, जैसे अब सवा एक का टाइम दिखने लगा आपको, सब पौने दो का, है ना, इस तरीके से। तो ये price एक्शन आप इस तरीके से खुद से बिल्ड कर सकते हैं। जैसे अब मैं आपके लिए एक एग्जाम्पल के तौर पर इसको समझाने की कोशिश करता हूं, ठीक है। देखिए यहां पर price की शुरुआत होती है, ठीक है, price की शुरुआत यहां पर होती है। आपने क्या देखा? मैंने कहा रेजिस्टेंस मार्क कर, करना है अनटेस्टेड जोन। बिल्कुल ध्यान से सुनिए, कोई भी एक भी आपसे गलती की संभावना गुंजाइश मैं नहीं समझता कि आपको करना चाहिए, ठीक है। ये price यहां से गिर रहा है, गिरने में समय लिया, ठीक है। अब अगर आप पाएंगे तो 9:25 पर हाई लगे और ये लो लग गए कितने समय पे, 11:35 पे। 9:25 से 11:35 लगभग 2 घंटे 10 मिनट का समय लगा इतनी गिरावट में, ठीक है। ये क्या हो गया? रेजिस्टेंस एरिया। रेजिस्टेंस का डेफिनेशन अभी मैंने आपको बताया, ऐसा price जहां से अभी अभी पिछली बार price गिर कर आया हो और दोबारा वहीं पहुंचे, और ये पहुंचने की गति अगर पिछले समय गिरावट के समय लिए गए टाइम से ज्यादा हुई, पहुंचने के समय लिया गया समय, जब ये price दोबारा इसको टेस्ट करने पहुंचेगा, ये जो टाइम ड्यूरेशन है ये अगर अधिक हुआ, पहली बार जब डाउनफॉल हुआ उससे ज्यादा हुआ ये वाला टाइम ड्यूरेशन, इसका मतलब है बायर यहां पर वीक है। तो देखिए पहली बार लिया 2 घंटे 10 मिनट का समय सेलर्स ने सेल करने में, उसी क्वांटिटी को बाई करने में बायर्स ने कितना समय लिया, 11:35 का ये टाइम है और ये टाइम है अगले दिन का 9:25, 12:35, 1:35, 2:35, 3:30 पे बाजार बंद होता है, 4 घंटे के आसपास समय हो गया और अगले दिन का पहला 10 मिनट, तो लगभग 4 घंटे। देखिए सेलर्स ने उतनी ही सेलिंग करने में उनचास छियालीस हजार पचास के price को यहां तक लाने में कितना टाइम लिया बताइए? छियालीस हजार पचास का price ये है और ये है पैंतालीस छह सौ, तो लगभग लगभग 400 पॉइंट की गिरावट के आसपास का टाइम लिया 2 घंटा 10 मिनट सेलर ने, ठीक है, 400 पॉइंट को सेल करने में। और उतनी ही खरीदारी करने में बायर्स को कितना समय लग गया, 4 घंटा के आसपास का समय लग गया। तो लगभग 2 गुना स्ट्रांग है कि नहीं है सेलर। जब price यहां पहुंचा तो हमको ब्रेकआउट देखना है या यहां से रिट्रेसमेंट दोबारा से पुल बैक, पुल बैक देखना है ना। तो देखिए price जैसे ही एक कैंडल क्लोज करके अंदर आता है, trade the trap triple T को अप्लाई कीजिए, शॉर्ट्स का पोजीशन लीजिए, ये प्रॉफिट आपके लिए। ये प्रॉफिट किसके लिए है? आपके लिए।
बात क्लियर हुआ? जब जब आप टाइम विद प्राइस के कॉन्सेप्ट को ऐसे देखेंगे, आप कहेंगे कोई दूसरा रेजिस्टेंस की बात कीजिए, ये तो मेरे लिए पुराना लगता है सर कि ये अभी कल की ही बात है हालांकि, लेकिन और रिसेंट और कोई ऐसा रेजिस्टेंस इसको आप देखना चाहें तो मैं यहां पर आपको दिखाऊं। यहां से प्राइस गिरकर गया, ठीक है, गिरकर गया ना, हमको पहला टच देखना होता है, उसके बाद वहां बाइंग सेलिंग क्या चल रहा है वो नहीं देखना, ठीक है। अब गिरकर प्राइस आया, ठीक है, गिरने के बाद यहां देखिए ये दो कैंडल्स में हम नियर बाई रेजिस्टेंस पहुंचे, दो कैंडल में, तो 10-10 मिनट के 20 मिनट ये लगे यहां पर पहुंचने में, ये हाई ब्रेक होने के बाद। और फिर इन दो कैंडल्स को कवर अप करने में कितना समय लग रहा है, एक दो तीन चार पांच छह सात, बीस मिनट की खरीदारी है और 70 मिनट की सप्लाई है, वो भी कब, एक रेजिस्टेंस के पास से जब आप लौट रहे हैं तो आपको इस तरीके से गिरना चाहिए कि मैं पहुंचा ऐसे हूं, आप मुझसे डबल दुगनी तेजी से गिरना चाहिए, क्योंकि आप चार घंटे में उतना मैं खरीद पाया जितना आप दो घंटे में सेल कर कर चले गए थे सर। तो अगर आप अच्छे सप्लायर हैं तो ये आपका सप्लाई जोन होना चाहिए, है ना। ये आपका क्या तरीका हुआ कि मैंने 20 मिनट में इतनी खरीदारी की और आप 70 मिनट में उसको सप्लाई कर पाए, जबकि ये तो आपका शॉर्ट सेल का जोन है, यहां पर आपकी पिछली पोजीशन बहुत एग्रेसिव बनी थी। इसका मतलब है बायर यहां पर स्ट्रांग है। यहां पर इस रेजिस्टेंस पर अब एक टेस्ट हो चुका, अब आपको शॉर्ट करने की जरूरत नहीं है। इंतजार कीजिए किस बात का, दोबारा से कंपेयर करने का। दोबारा कंपेयर कैसे होगा बताइए। अब देखिए छह सात कैंडल ये बनी थी, पिछले तुलनात्मक रूप से बायर यहां स्ट्रांग दिखा। अगर इसका ब्रेकआउट भी बायर देखिए छह सात कैंडल को दोबारा सिर्फ दो कैंडल में 20 मिनट में दोबारा से ब्रेक कर दिया, इसका मतलब है अब ये प्राइस लोअर साइड ट्रेड करने की संभावना बहुत कम रखता है रदर देन हायर साइड, कि अब ये प्राइस अप ट्रेंड की तरफ जाएगा, डाउन ट्रेंड की तरफ आने की पॉसिबिलिटी ना के बराबर लगती है। तो देखिए प्राइस यहीं रुका, कंसोलिडेशन किया और हाई की तरफ निकल गया। ये देखिए ब्रेकआउट कब देखना है रेजिस्टेंस का, टाइम विद प्राइस से क्लियर हो गया। ब्रेकआउट कब नहीं देखना है, कब पुल बैक देखना है, टाइम विद प्राइस से क्लियर हो गया। तो नियर बाई रेजिस्टेंस, मैंने क्या कहा आपको, टाइम विद प्राइस का कॉन्सेप्ट आप जैसे जैसे देखेंगे, मैंने आपको कुछ टॉपिक आपको टाइम विद प्राइस के बताए, ये बहुत ब्रॉड ब्रॉड सब्जेक्ट है, बहुत समय लगता है इसको कवर अप करने में। इसके टाइम विद प्राइस के बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं, ठीक है। क्लासेस में जब आप एनरोल करते हैं, जैसे आज मैं बेसिक्स की शुरुआत करूंगा अपने क्लासेस में, अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपके पास कॉन्टैक्ट डिटेल है, टेलीग्राम का लिंक है, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उनको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। और जो भी बेसिक्स सैटरडे संडे को आज मैं क्लियर करूंगा, इन्हीं के बिहाफ पर मंडे को आपको ट्रेड एग्जीक्यूट कराए जाएंगे हेजेस के, ठीक है। हेज पोजीशन वो पोजीशन होता है जिसमें मार्केट अगर 1000, 1500, 2000 पॉइंट की रेंज में कहीं भी ट्रेड करता रहे, कोई लॉस नहीं, कोई रिस्क नहीं होता हमारी पोजीशन पर, हर हाल में हम प्रॉफिटेबल होते हैं, ठीक है। चलिए आज के लिए पर्याप्त है। अगर कोई भी डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और अपने लोगों के साथ जो आपके, जिनको आप पसंद करते हैं और जिन आपको लगता है कि उनका इससे कुछ भला हो सकता है, उनके पास इसको शेयर कीजिए। धन्यवाद।